हालो ट्रेनीज, हावाई यू आल, मैं हूँ संदीप और आज मैं क्लास नाइन्थ के स्टूरेंट्स के लिए कुछ खास लेके आई हूँ जी हां मुझे बहुत सारे कुमेंट्स आते थे कि मैम नाइन स्टैंडर्ड के बारे में भी कुछ बताईए नाइन स्टैंडर्ड की मैट्स की बुक में से भी कुछ इंपो और आजकी इस वीडियो में यह हैं इस में से इंपोर्टन वीडियो को डर बार एक्जाम में पूछे जाते हैं वह वैं इसे व्यों आपके साथ लिएक करूंगी कि कौन-कौन से वैसे questions है जिनको आपने prepare करके जाना है तो वीडियो को end तक जरूर देखिएगा मैं पूरी book हर chapter में से आपको important questions बताने वाली हूँ तो मेरे सब बने रहिए last तक वीडियो को देखिए तो सबसे पहले start करते हैं chapter number 1 वो है number system तो number system में जो important आपको आना है जैसे के आप first exercise पे आएं तो example number 2 देखिए example number 2, page number 4 find 5 rational numbers between 1 and 2 इस तरह के questions बहुत important होते हैं बहुत से भी बहुत जादा important है जैसे 1.1 exercise में इसी में question number 2 है और question number 3 है तो मैं ये नहीं कहती कि same statement आपको आएगी 3 and 4 लिखा है आपको 5 and 7 आ सकता है 11 and 10 आ सकता है कुछ भी आ सकता है लेकिन method तो वही होगा find 5 rational numbers between 3 over 5 and 4 over 5 इस तरह से 3 over 5 और 4 over 5 की जगा कुछ और लिख सकते हैं पर ये जो 5 rational numbers find करें 6 rational numbers find करें between this and this these type of questions are very important उसके बार next चलते हैं जो irrational number पर ये exercise आपकी 1.2 है locate under root 2 आपनी कौन कौन से locate करने है practice करेंगे आप under root 2 की under root 3 की under root 5 की उसके बाद under root 7 की इन चारों में से एक question पका आजाता है तो इसको आपने अपनी notebook पे number line पे locate करने की practice ज़रूर करनी है उसके बाद ये 1.2 में बस यही आएगा 1.3 exercise में जाएं तो example number 7 page number 11 ये बहुत important है which can be expressed in the form of P over Q ये इतनी ज़ादा important है इसमें से एक सम पका ओता है तो इसको मत छोड़के जाएगा इसके है जैसे example number 7 है ये example number 8 है उसके बाद example number 9 की इसी type की है question number 3 और question number 4 ये भी इसी type का है दोनों questions बहुत important है तो इनको आप बिल्कुल नहीं छोड़के जाएंगे clear? उसके बाद आजाएं next exercise ये visualization successive magnification ये तो delete हो चुका है इस year next आगे 1.5 exercise में आएं तो 1.5 exercise में आपको ये rationalize वाले बहुत important है rationalize the denominator ये आपको मैं ये नहीं कहती कि NCRT book में से ही same statements आएंगी आपको कहीं से कोई भी statement ढाल सकते हैं लेकिन आपको rationalize करना आना चाहिए ये rationalize the denominator question बहुत ही जादा important है तो इसको मत छोड़के जाना और एक ये question number 4 ये भी जरूर आप करना उसके बाद आजाए next exercise laws of exponents तो laws कि अगर आपको knowledge है तो ये 1.6 exercise भी कर लेना लेकिन इसमें से questions one mark का ही आएगा और इससे जादा कुछ important नहीं है लेकिन जो rationalize वाले हैं वो आपको section C और section D में आने वाले हैं तो उनको मत छोड़के जाना वो जरूर करके जाना ठीक है जैसे आप यहाँ पे देखें अगर summary में तो summary में 0.9 पे लिखा है to rationalize the denominator of 1 over under root A plus B तो इस तरह के questions आपको आते हैं तो इसमें जैसे आपकी statement आजाएगी 1 over under root 3 plus under root 5 which is equals to A plus B under root 5 ऐसे कुछ statement बना देंगे और यहाँ पे भी लिख सकते हैं यहाँ पे भी numerator में भी ऐसी कुछ statement आजाएगी तो आपको लिख देंगे find the value of A and B इस तरह के questions important होते हैं यह आपको extra book R.S. अगरवाल से मिलेंगे उसके बाद आजाएए chapter number 2 polynomials polynomials में आपको polynomial की definition degrees पता होने चाहिए coefficients क्या होते है manomial, binomial, trinomial linear, quadratic, cubic, polynomial यह सब पता होने चाहिए तो जो 2.1 next है यह तो basic है यह exercise तो आपने करनी ही करनी है क्योंकि इसमें तो मतलब पूरा base है chapter का तो यह आप करेंगे find the zeros of a polynomial next exercise that is very important इसमें से एक सम पका आजाता है जैसे यह सम है question number 4 कि find the zero of the polynomial this is important यह question number 3 में से आजाता है कि आपको 2 zeros या 1 zero given होगा आपने बताना है कि verify करना है कि it is polynomials के zeros हैं या नहीं है तो वो values में substitute करके हम पता करते हैं तो इस तरह के questions आजाते हैं remainder theorem इस बार आपके syllabus में नहीं है उसके बाद आजाएं next जो हमारी exercise है 2.4 2.4 exercise में यह factorize वाले sums question number 4 and question number 5 and question number 3 also find the value of K these type of questions are very important right algebraic identities algebraic identities में identity 8 तो आपकी delete हो गई है तो उसके related तो sums आएंगे नहीं जैसे 25 नहीं आएगा उसके बाद यह 11, 12, 13, 14 यह भी नहीं आएंगे तो इस exercise में important क्या है जैसे question number 2 बहुत important है उसके बाद यह question number 9 और 10 बहुत important है 10 में से तो हमेशा एक आदा question आई जाता है उसके बाद 8 में यह 5th part यह 4th part important है उसके बाद 5th question में 2nd part बहुत important है तो इस तरह के questions बार-बार repeat होते हैं उसके बाद आजाए next chapter coordinate geometry यह आपको full करना है लेकिन यह NCRT book में से बहुत कम आता है क्योंकि NCRT book में से 9 class में सिर्फ introduction ही है कि किस तरह से coordinates होते हैं कैसे x-axis किसे बोलते हैं y-axis इसके से कहते हैं तो इस में से जाद अतर extra ही sums आते हैं तो अगर आपको extra sums चाहिए तो आप मुझे comment box में जरूर बताएए मैं उसकी भी video बना दूँगी कि किस तरह के extra questions आते हैं तो आपने यह NCRT में से तो just introduction ही लेनी है chapter की बाकि आप यह यह वला chapter एक्स्ट्रा बुक से करेंगे तो एक्स्ट्रा बुक आप कोई भी follow कर सकते हैं नेक्स्ट्र नमबर 4 है linear equation in 2 variables तो linear equation in 2 variables में write the 4 different solutions of the equation these type of questions are very important जैसे example number 3 यह page number है 69, example number 3 is very important, example 4 is very important, इस तरह के questions जरूर आते हैं, उसके बाद इसी exercise 4.2 में जाएं तो question number 2, question number 3, question number 4 these are important next exercise पर अगर जाएं तो next exercise में यह question number 3, question number 4 बहुत important है, यह taxi fear वाला तो पता नहीं कितनी बाद रपीट होता है हर साल ही repeat हो जाता है, तो इसको मत छोड़ के जाना मैं यह नहीं कहती कि same statement आएगी लेकिन हाँ यह सारा same लिखा होगा for the first kilometer, the fear is rupees 8 की जगा कुछ और लिखतेंगे and the subsequent distance it for rupees 5 की जगा कुछ और आजाएगा, बाकी सारी as it is statement होगी तो उसको करने का method तो वही होगा question number 3 is also very important उसके बाद इस side पर आएं तो यह यामिनी और फार्थिमी वाला question और if the work done यह भी दोरनों questions, काफी टाइम आए है next जो exercise है आपकी यह 4.4, इसमें से एक question पका आजाता है, यह दोरनों questions ही बहुत important है, right? chapter number 5 अपके syllabus में से delete हो चुका है, उसके बाद हम चलते हैं chapter number 6 पे, chapter number 6 की जो first theorem है, page number 94 पे, that is very important इसका proof जरूर करके जाना उसके बाद अगर examples पे आएं तो example number 1 and example number 2 is also important, actually यह chapter number 6 and 7 है ना, तो कोशिश तो करना इसमें से कुछ भी ऐसा नहा हो कि आप छोड़के जाओ, NCRT से तो सारा ही करके ही जाना क्योंकि इसमें इन दोनों chapters में से extra कुछ आने के chances बहुत कम होते हैं तो यह ज़्यादा तर NCRT ही आता है तो आप इसको पूरे के पूरे chapters को ही कोशिश करना करके जानेगी, बाकि important जो हैं, वो sum number 1, यह सारी exercise ही important है, sum number 2 is also important, 3 is very important, 5 is very important 6 is also very important उसके बाद अगर next exercise पे चले, 6.2 पे तो 6.2 पे यह, example 6 is very important उसके बाद exercise पे आजाएं तो यह sum number 3 question 3 and question 4, question 5 important है, question 6 आप मत करके जाना, इसको चाहे आप छोड के चले जाना यह 6.7 theorem, sum of angles of triangle is 180 degree इसका proof जरूर करके जाना, इसका proof बहुत important है, तकरीबन यह हर साल exams में आ जाता है उसके बाद next exercise 6.3, वो ही angle sum property के based पे है तो यह पूरी की पूरी exercise आप करेंगे, इसमें से कोई sum नहीं ही छोड के जाएंगे next chapter number 7, triangles पे चलते हैं, triangles में भी chapter यह सारा ही important है तो first जो exercise है वो तो आप सारी करेंगे, उसमें आप कुछ नहीं छोडेंगे, because उसमें क्या है, कि सिर्फ two triangles आप लेते हैं, congrency proof करते हैं, उसके बाद result CPCT निकाल देते हैं, ठीक है तो लेकिन फिर भी अगर important बात करें तो यह question number 6 and 7 7.1 exercise में, question number 6 and 7 is very important 7.2 theorem, इसका side opposite to equal angles of triangle are equal, यह next exercise में, काफी questions में, यह result यूज होते हैं, तो इसके results को भी आप learn कर लेना 7.2 exercise में देखें, तो question number 1 is very important example 6 is also important उसके बाद, question number 3, 4, 5 6, 7, 8, मैंने already पहले ही बोला है, कि यह सारा chapter ही बहुत important है, chapter number 6 and 7 तो इसको कोशिश करना कि आप सारी NCRT में से सारे questions ही करके जाएं, 7.3 exercise में, question number 2, 3, 4, 5, these are very important, आगे 7.4 जो है, inequalities of triangle, यह इस साल आपके syllabus में cut हो चुकी है, तो इसमें से आपको कुछ नहीं करना ही, आप छोड जाएंगे next chapter number 8 है, quadilaterals तो quadilaterals में आपको क्या करना है, जो 8.1 theorem है ना, इसका proof आपको आएगा, इसका proof ज़रूर करेंगे उसके बाद जो 8.2 theorem है, 8.3, 8.4 8.5 theorem, यह theorem के सिर्फ results करने हैं इनके proof नहीं करेंगे, सिर्फ आप results लर्न करेंगे, यह आगे questions में use हो जाते हैं तो important questions हैं, यह example number 1, show that each angle of a rectangle is a right angle, it is very important, उसके बाद यह example number 2 is also important next example number 4 is important next आगे 8.8 theorem पे चलें, तो यह इसका result सिर्फ आप करेंगे, उसके बाद example 6 is also important तो sums में अगर आएं, 8.1 में, तो यह देखें, मैंने सब पे टिक लगाई हुई है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, क्योंकि यह हर साल इनमें से कोई ना कोई question पका repeat हो जाता है, तो यह 1, 2, 10 questions आप उसमें से तो आप मत छोड़के जाना first exercise में 1, 2, 10 questions तो आप पका करके जाना उसके बाद आजाती है 8.9 time theorem, इसका भी आपको सिर्फ result ही करना है तो इसमें आपको क्या important है 8.2 exercise, इसकी चाहे examples मत करके जाना 8.2 की, लेकिन इसके जो first sum है वो इतना important है, यह तकरीबन हर साल repeat हो जाता है, तो इसको मत छोड़ना उसके बाद यह 8.2 में question number 2, 3, उसके बाद यह question number 5, 6, यह सारे important है तो इसको जरूर करना next area of parallelogram इस साल के लिए delete हो चुका है, तो इसमें से तो कुछ नहीं आएगा, उसके बाद हम चलते हैं chapter number 10 पे, that is circles तो circles में आपको क्या करना है 10.1 तो just blanks है 10.1 theorem, page number 172 पे, यह proof आप जरूर करेंगे, इसका proof बहुत important है उसके बाद, यहाँ पे 10.3 पे यह result सिर्फ आएगा, इसका proof नहीं आएगा, 10.2 का भी proof करेंगे, 10.1 का भी proof करेंगे, और जो 10.2 exercise है question number 1 and 2, यही दोनो same proofs दुबारा इनी questions पे repeat हो रहे हैं, तो यह दो हो गए theorem के proof, अगर कर लिए तो यह दो अपने आप ही हो जाएंगे, उसके बाद 10.5 तो delete हुए, 10.4 का आप सिर्फ result करेंगे, 10.3 exercise नहीं करेंगे, 10.6 का सिर्फ result करेंगे, 10.7 का भी result करेंगे, example 2 is important, इस exercise में सिर्फ 5 and 6 sums important आता है, तो इसको मत छोड़ के जाना 10.9 का आप सिर्फ result करेंगे 10.10 आपकी delete है उसके बाद next आजाएंगे आप exercise 10.5 में तो आपके questions हैं, question number 3, 4 and 5 7, 8 में यह सिर्फ आपको important questions बता रही हूँ, यह नहीं कि यह जो आपकी questions में नहीं बता रही हूँ, वो deleted है deleted नहीं है, करने है लेकिन अगर important की बात करें तो मैं सिर्फ आपको important questions बता रही हूँ, इस video में question 12 is also important उसके बाद चलते हैं, chapter number 11 constructions पे, तो construction 11.1 exercise यह तो बहुत simple आप छोटी classes में भी करते आ रहे हैं 7th 8 में कि 60 degree, 90 degree 45 degree इस तरह के angles आपको draw करने आने चाहिए, वो भी with the help of a compass, उसके बाद question number 5 is important और next exercise में यह first, second and third, यह तीन question में से 1 question पका आजाएगा, यही 3 question करने है, 4 and 5 नहीं करना, यह तो वैसे भी आपके slavers में delete हो चुका है, उसके बाद next chapter पे चले हिरोन's formula तो हिरोन's formula में first exercise वैसे तो आपके slavers में पूरी की पूरी है, लेकिन अगर important questions की बात करें, तो question 4, 5 and 6 यह तीनो questions बहुत important है और इस side पे अगर आएं, तो example number 3 is important, example number 2, 1, 1 example number 1 is important, example 3, और question number 4, 5 and 6, उसके बाद आजाए next exercise पे, तो next exercise पे, sum number 4 question number 4 is very important यह question number 4 उसके बाद आप करेंगे यह 6, 7 और 8, यह तीनो questions बहुत important है, उसके बाद surface area तो surface area पे आप क्या करेंगे, page number 212, example 2 is important, यह तो पूरे का पूरा chapter आपके slavers में आना है, तो अगर पूरा कर सकते हैं, तो पूरा करिया, अगर important questions की बात करें, तो example number 2, उसके बाद exercise 13.1 में, question number 1, 2 3, 4 and 5 उसके बाद last 8 यह questions, mark कर लें, यह important questions है, उसके बाद 13.2 पे आएं, तो question number 1 and 2 important है उसके बाद next page पे आएं, तो question number 4, 5, 6, 7, 8 these are important questions next पे आजाएं, example number 5 page number 220, example 5 example 6, बोथ हार important, उसके बाद exercise 13.3 पे आएं, तो question number 1, 2, उसके बाद 5, 6, 7, यह important questions है next exercise पे चलें तो example number 9 and 10, page number 224 बोथ हार important examples, exercise 13.4 में, question number 4, question number 8 and question number 9 next, example 11, page number 227 next exercise 13.5, question number 1, 2, 3, 4, 5 and question number 9 these are important next page पे 229 पे, example number 13 is important 13.6 में आएं, तो question number 2, question number 4 करेंगे आप उसके बाद question number 7 and 8 यह काफी बाद repeat हो चुके हैं exams में, इसलिए में आपको बता रही हूं, वैसे अगर आप पूरा चैप्टर करें, तो जादा बैटर होगा example 16 भी important है इसी exercise 13.7 में question number 3, 4, 5 question number 7 and question number 9 next पे चले आप example number 19, example number 18 page number 235 पे तो आप भी अपनी books पे साथ-साथ में mark करते जाएं exercise 13.8 में question number 2, 3, 6, 8, 9 and 10 यह थे 13 चैप्टर में से, उसके बाद चलते हैं 14 चैप्टर, 14 में 14.1 तो नहीं करेंगे या bar graphs में example number 6 करेंगे आप ठीक है, उसके बाद कोई example नहीं करेंगे, कोई example नहीं आएगी तो अगर exercise में आए तो सिर्फ 1, 2, 3 सम्स हैं सिर्फ आपको question करने है 1, 2, 3, बाकि कोई question नहीं आपने करना, next exercise पूरी की पूरी deleted है, वो तो आप करेंगे ही नहीं, उसके बाद next chapter पर आजाएं, वो next chapter है probability, तो probability भी आपको पूरे का पूरा करना है, वैसे ये extra जादा आता है, तो extra book से भी जरूर इसकी practice करना, तो important questions इस book में से कौन से हैं, ये example number 1 जो pay number 277 पर है, example number 2 भी बहुत important है, example 3 important है, example 4 भी बहुत है important, example 5 भी बहुत important है, तो ये examples तो अपने नहीं छोड के जानी है, उसके बाद अगर exercise पे आएं, तो exercise में important है, sum number 1, question number 1, question number 2, उसके बाद question number 4, then चलें question number 4 के बाद question number 7, उसके बाद इस साइट पे question number 11, ये बहुत important है तो वैसे तो उसके बाब next chapters finished बस इतने chapters है probability last chapter है तो यही थे NCRT book में से important questions जो मैं आपको बता चुक हूँ वैसे तो अगर आप full marks चाते हैं तो NCRT full book करके जाएं बहुत अच्छा होगा अगर आप extra questions भी चाते हैं कि कौन से questions extra आते हैं जो NCRT book में available नहीं है तो आप मुझे comment box में बताएए मैं उसके भी वीडियो ज़रूर बनाऊंगी तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like ज़रूर कीजिए और अगर चानल को subscribe नहीं किया तो चानल को subscribe भी कीजिए बाई